दोस्तों, स्वागत है आपका हमारी एक और नई वीडियो में। आज हम बात करने वाले हैं Cash Settlement के बारे में। हमारे पास काफ़ी सारे सीएसपी भाइयों के इसको लेके मैसेज आ रहे थे कि हम अपना कैश कंपनी के द्वारा किस तरह से सेटलमेंट करा सकते हैं। दोस्तों, सभी कंपनियों का अलग अलग तरीका होता है Cash Settlement करने का। कुछ कंपनियों द्वारा Cash Settlement के लिए पोर्टल बनाए हुए हैं, तो कुछ कंपनियों का मेल के द्वारा Cash Settlement किया जाता है। दोस्तों, कैश का लेन देन कंपनी से दो तरीकों से किया जाता है। कुछ सीएसपी के पास विड्रॉल अधिक आता है तो कुछ का डिपॉजिट अधिक आता है, जिसकी वजह से सीएसपी को Cash Settlement में काफ़ी समस्या होती है। इसको हम ऐसे समझते हैं, अगर आपके पास कैश निकालने के लिए अधिक कस्टमर आते हैं और आपकी लिमिट में पैसे काफ़ी सारे ऐड हो जाते हैं तो आप डिपॉजिट के लिए कस्टमर का इंतज़ार तो नहीं करोगे कि कोई कस्टमर डिपॉजिट करने आएगा और फिर आप आगे लेन देन करोगे। तो इसलिए आपको अपने बीसी करंट अकाउंट में अपनी लिमिट के पैसे मंगाने होते हैं, जिसके लिए आपको अपने बीसी को बोलकर अपना वो करंट अकाउंट कंपनी में ऐड कराना होगा। उसके बाद कुछ कंपनी में Cash Settlement के लिए पोर्टल बनाए गए हैं कि आप वहां जाकर जितने पैसे आपको अपने पोर्टल से विड्रॉल कराकर अपने करंट अकाउंट में मंगाने हैं, इतने पैसे की आपके द्वारा रिक्वेस्ट लगाई जाती है। और कुछ कंपनी में कैश ट्रांसफ़र के लिए ईमेल का इस्तेमाल किया जाता है। आप अपनी कंपनी की आईडी पर मेल करेंगे कि आपको कितने पैसे अपने अकाउंट में मंगाने हैं और कंपनी आपके अकाउंट में वो पैसे आपके पोर्टल से विड्रॉल करके आपके अकाउंट में ट्रांसफ़र कर देगी। लेकिन कंपनी फंड ट्रांसफ़र दिन में तीन या चार बार ही आपको देती है, इसलिए आप उसी हिसाब से मेल करके पैसे मंगाएं। और एक सीएसपी वो होते हैं जिनके पास डिपॉजिट करने वाले कस्टमर अधिक मात्रा में आते हैं और सीएसपी के पास कैश इकट्ठा हो जाता है और उसके पोर्टल की लिमिट खत्म हो जाती है और फिर सीएसपी को अपने पोर्टल में पैसे मंगाने की आवश्यकता पड़ती है, जिसके लिए सीएसपी को अपनी कंपनी के अकाउंट में बैंक में जाकर पैसे ट्रांसफ़र करने होते हैं और पैसों की स्लिप कंपनी को मेल के माध्यम से या पोर्टल के माध्यम से भेजनी पड़ती है। फिर कंपनी कुछ समय में वो पैसे आपकी लिमिट में ऐड कर देती है। उम्मीद है जो हमारे नए सीएसपी भाई है उनके लिमिट सेटलमेंट को लेके जो भी समस्या थी वो खत्म हो गई होगी। और भी बैंकिंग से जुड़ी जानकारी पाने के लिए अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें।